आइए हम सब मिलकर एक गवाही को सुनेंगे और उसके बाद हम प्रभु के वचन में और प्रार्थना में जाएंगे। आप हमारे साथ में बने रहिए।
आप सभी को जय मसीह की। मैं प्रभु यीशु मसीह का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ कि प्रभु यीशु मसीह ने मुझे इस योग्य बनाया कि मैं आज गवाही दे रही हूँ, अपनी गवाही। और मेरी गवाही ये है कि मैं काफ़ी सालों से परेशान थी। मेरी गर्दन में राइट साइड में बहुत दर्द था और मेरे बैक साइड सर में बहुत दर्द था और राइट हैंड में पूरा दर्द था। मेरे दांतों में बहुत ज़्यादा समस्या थी और मेरे मुंह में प्रॉब्लम थी, कभी कोई ना कोई दिक्कत लगी रहती थी। ये काफ़ी सालों से था जिसका दवाइयों से कोई असर नहीं हो रहा था। मैं दवाई खाती थी, वो कुछ टाइम के लिए ठीक होता था, बाद में फिर वैसा का वैसा। फिर उसके बाद मैंने पीके ब्रदर अमृता सिस्टर की मिनिस्ट्री में कॉल किया। उन्होंने उनकी टीम ने मेरे लिए प्रे की और अमृता सिस्टर ने मेरे लिए प्रार्थना की, जिस प्रार्थना को मेरे रिसीव करने के बाद आज मैं अपनी हर एक दर्द से, अपने हर एक दुख से आज़ाद हूँ यीशु मसीह के ज़िंदा नाम में। मैं धन्यवाद करती हूँ आप सबका और प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करती हूँ। और मेरी दूसरी गवाही ये है कि मेरे हस्बैंड बहुत ज़्यादा ड्रिंक करते थे और कम से कम एक साल से वो मुझसे बात नहीं कर रहे थे। इसके लिए भी मैंने प्रार्थना रिक्वेस्ट भेजा और उनकी प्रार्थना को सुनने के बाद मेरे पति हस्बैंड मेरे अपने आप खुद से वो मुझसे बात करने लगे हैं। आज वो मुझसे अच्छे से बात कर रहे हैं और ड्रिंक भी नहीं कर रहे हैं। इस चीज़ के लिए प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु जी आपका कि आप बहुतायत से आशीष दे प्रभु जी इन पीके ब्रदर की और अमृता सिस्टर की टीम को बहुतायत से बढ़ाएं पिता परमेश्वर। आप सबको जय मसीह की।
हमारे channel Hindi Bible message and prayer centre को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।
प्रेज द लॉर्ड। दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज subah ki prathna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि अपने घर को साफ करें, अपने घर की सफाई करें। घर मीन्स आपका शरीर। अपने घर की तो सफाई करनी ही है जहां आप रहते हैं, लेकिन आपका एक और घर है, आपका शरीर, इसकी भी सफाई जरूरी है। मेरे कहने का मतलब ये नहीं कि आप नहाएं, नहीं, बल्कि अंदरूनी रूप से अपने शरीर की आप सफाई करें, अपने आप को अंदर से साफ करें, क्योंकि परमेश्वर का वचन हमें कुछ इस प्रकार से सिखाता है। यदि आप पहला राजा उसका पंद्रह अध्याय और ग्यारह पद पढ़ेंगे तो वहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
आसा ने अपने मूल पुरुष दाऊद के समान वही किया जो यहोवा की दृष्टि में ठीक था। आमीन।
दोस्तों, यहां पर पहला राजा उसका पंद्रह अध्याय में राजा आसा के बारे में हमें पढ़ने को मिलता है। और राजा आसा परमेश्वर के पीछे चलता रहा और जो कुछ परमेश्वर को प्रसन्न करता था उसी प्रकार से वो अपने जीवन में किया करता था। बेसिकली अगर देखा जाए तो वो दाऊद को फॉलो किया करता था। जैसे दाऊद अपने जीवन में परमेश्वर के प्रति विश्वास योग्य रहा, वैसे ही आसा भी परमेश्वर के प्रति विश्वास योग्य रहा। और आसा ने एक काम किया, आप पढ़ सकते हैं इस अध्याय को, आसा ने काम किया कि उसने अपने देश को साफ किया, परमेश्वर के भवन को साफ किया। जितनी भी गंदगी थी उसे उसने देश से बाहर निकाल दिया, उस नगर से, उस यहूदा से उसने उसे उन्हें बाहर निकाल दिया। मीन्स जो कुछ अशुद्ध था, जो परमेश्वर की दृष्टि में बुरा था, वो सब कुछ उसने दूर कर दिया। वो सब कुछ उसने उस नगर से, उस यहूदा से उसने दूर कर दिया। उन सब चीजों को उसने वहां से बाहर निकाल दिया। मीन्स दूसरे शब्दों में यदि कहा जाए तो उसने अपने देश की, अपने नगर की सफाई की। जो परमेश्वर की दृष्टि में सही था उसने उन्हीं चीजों को वहां रहने दिया। जो परमेश्वर की दृष्टि में गलत थे उसने उन्हें साफ कर दिया, उन, उसने वहां से उन्हें निकाल दिया। दोस्तों, इसी प्रकार से आज सुबह में परमेश्वर आपसे, मुझसे, हम सबसे चाहता है कि हम भी अपने देश की, अपने घर की, अपने शरीर की सफाई करें, अपने मन को शुद्ध करें, अपने हृदय को शुद्ध करें। आपके हृदय में जो गलत बातें हैं, जो गंदगी भरी हुई है, उसे आपको साफ करना है, उसे आपको क्लीन करना है। क्योंकि जब आप इस प्रकार से करेंगे तब परमेश्वर आपको सफल करेगा, आपको आगे बढ़ाएगा, आपको प्रतिष्ठित करेगा और परमेश्वर आपके साथ में बना रहेगा। इसलिए आपको समझना है, इस बात पर ध्यान देना है कि आपके अंदर क्या गंदगी है। इसीलिए दाऊद कहता है कि प्रभु मुझे जांच कर परख कि मेरे अंदर कोई गलत बात तो नहीं, मुझे देख, मुझे परख, कहीं मेरे अंदर कोई अनुचित चाल तो नहीं है, कोई गलत बात तो नहीं है प्रभु, मुझे जांच और मुझे परख। दोस्तों, आज सुबह में जरूरत है अपने आप को जांचने की, परखने की कि कहां आप गलत हैं, कौन सी चीज आपके अंदर गलत है। और यदि आपको मिलता है कि मेरे अंदर ये गलती है, मैं इस क्षेत्र में गलत हूं, तो जरूर से आप राजा आसा की तरह अपने मन की सफाई करें, अपने हृदय की सफाई करें, अपने शरीर की सफाई करें। अपने शरीर को जो कि परमेश्वर का मंदिर है उसे नाश ना होने दें, उसे नष्ट ना होने दें। जितनी गंदगी है, जो गलत बातें हैं, उन्हें आप अपने शरीर से दूर करें, अपने जीवन से दूर करें, अपने हृदय से दूर करें, अपने मन से दूर करें। जब यीशु मसीह ने देखा कि मंदिर में व्यापार हो रहा है तो यीशु मसीह ने उन्हें डांटा और वहां से बाहर निकाल दिया। यीशु मसीह ने कहा, तुमने मेरे मंदिर को डाकुओं की खो बना दिया है। और प्रभु यीशु मसीह ने उन सबको वहां से बाहर निकाला। उस दिन प्रभु यीशु मसीह को क्रोध आया, गुस्सा आया। दोस्तों, आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करूंगा कि आपको भी इसी प्रकार से अपने जीवन को, अपने शरीर को, अपने हृदय को, अपने दिल को, अपने मन को पवित्र करना है, अपने विचारों को पवित्र करना है। उनसे जो गंदगी है, जो नकारात्मक बातें हैं, जो नेगेटिविटी है, जो गलत थॉट्स हैं, जो गलत विचार हैं, उन सब को अपने जीवन से दूर करना है। जब आप अपने शरीर के, अपने हृदय के, अपने मन के, अपने विचारों की सफाई करेंगे तो परमेश्वर आपको प्रतिष्ठित करेंगे, परमेश्वर आपको ऊंचा उठाएंगे।
तो आज सुबह में यदि आपको लगा है कि आपके अंदर ये कमी है तो उस कमी को अपने आप से दूर करें। यदि आपको लगा है कि आप जीवन के इस क्षेत्र में गलत हैं तो उसे आप सुधारें, अपने जीवन में सुधार करें, अपने आप को पवित्र करने की कोशिश करें, अपने आप को सही रास्ते पर चलाएं जैसा प्रभु चाहते हैं। अपने आप को शुद्ध करें, अपने आप को पवित्र करें, क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है कि मैं पवित्र हूं तो तुम भी पवित्र बनो। परमेश्वर चाहता है कि हम अपने मनों को साफ करें, अपने हृदय को साफ करें। लोटा केवल बाहर से न साफ करें हम, बल्कि परमेश्वर चाहते हैं कि हम अंदर से उसे साफ करें, अपने हृदय को हम साफ करें। जो दूसरों के प्रति कूड़ा कबाड़ है, गलत बातें हैं, उन्हें क्षमा करें, उन्हें अपने जीवन से दूर करें। जब आप इस प्रकार करेंगे तो निश्चय प्रभु आपको प्रतिष्ठित करेंगे, आपको महान करेंगे, आपको ऊंचा करेंगे, आपके जीवन में कार्य करेंगे। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं इस नए दिन और इस नई सुबह के लिए। और मैं आशा करती हूँ आप भले चंगे स्वस्थ हैं, प्रभु में आनंदित हैं। मैं आशा करती हूँ प्रभु के सामर्थ्य वचन को सुनकर आपने आशीष पाई है और आप समझ गए हैं कि आपको क्या करना है। सो आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं सामर्थ्य पिता परमेश्वर प्रभु इस सुंदर समय के लिए। पिता हम आपका धन्यवाद करते हैं, आपका आदर और सम्मान करते हैं पिता। हियाव से प्रभु उस अनुग्रह के सिंहासन के समीप आते हैं पिता, आप सिंहासन पर विराजमान हैं प्रभु। और मैं धन्यवाद करती हूँ कि हम सब तेरे बेटे और बेटियां प्रभु तेरे सम्मुख आए हैं मेरे खुदा, तुझसे विनती करने, तुझसे प्रार्थना करने, तुझसे बातचीत करने, प्रभु अपने संबंध को प्रभु तेरे साथ मजबूत करने के लिए खुदा मैं धन्यवाद करती हूँ। आज हमारे साथ जितने भी भाई बहन बच्चे नौजवान बुजुर्ग लोग प्रभु इस subah ki prathna में शामिल है खुदावंद, हर एक जन को आप नामो नाम आशीष दे, उनके जीवनों में कार्य करें और प्रभु उनकी सोच समझ और कल्पनाओं से परे प्रभु आप उनके लिए मेरे पिता आज की सुबह में करें मेरे खुदा। होने दीजिए प्रभु आज के दिन की शुरुआत यीशु नाम से हम करते हैं खुदा। रात के विश्राम, अच्छी नींद के लिए धन्यवाद, सुरक्षा के लिए धन्यवाद पिता, आपकी उपस्थिति के लिए आज की सुबह में मैं धन्यवाद करती हूँ। आपकी पवित्र आत्मा जो सहायक के रूप में प्रभु तूने हमें दिया है यीशु, उस बात के लिए तेरा धन्यवाद। सच में हम घटे और तू बढ़े प्रभु, तेरी महिमा हो, तेरा आदर हो, तेरा सम्मान हो, तेरी जय जयकार हो पिता, क्योंकि आप इसके योग्य हैं। भले पिता हैं, आप अच्छे पिता हैं और आप हमसे प्यार करते हैं। आपने हमारे गुनाहों को अपने लहू से धोकर पाक साफ किया प्रभु, हमें मौका दिया कि हर एक जन अपने मन को फिराए, हर एक जन अपने मनों को शुद्ध करे, हर एक जन परमेश्वर प्रभु अपने जीवन में परिवर्तन को लाए मेरे खुदा। और आपने प्रभु हमें सहायक इसीलिए दिया है प्रभु कि उसकी सहायता और मदद के द्वारा मेरे खुदावंद ये सारी बातें हम सबके जीवनों में हो सके। पिता आज हर एक जन आपके सम्मुख है, वो अपने आप को आपको समर्पित कर रहे हैं। संपूर्ण रीति से हर एक ने अपने आप को समर्पित किया है। इस प्रार्थना में हर एक जन प्रभु तुझसे कनेक्ट है खुदा। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु आज के वचन के लिए प्रभु, इस सुबह में उस बातचीत के लिए खुदा जो आपने हम सबसे की है। इस भाई, इस बहन से, हर एक बुजुर्ग, हर एक बच्चे, हर एक नौजवान से जिसने तेरी आवाज को अपने कानों तक प्रभु रिसीव करने के लिए प्रभु अपने आप को समर्पित किया खुदा, उनके कानों तक तेरा वचन पहुंचा है पिता। जिस प्रकार प्रभु आसा राजा ने प्रभु जी अपने पूरे राज्य को खुदावंद यीशु मसीह पिता उसने साफ किया, जो जो तेरी दृष्टि में गलत था, जो जो तेरी दृष्टि में अच्छा नहीं था, उसने उस सारी गलत बातों को प्रभु अपने राज्य से निकाल फेंक दिया। उसी प्रकार प्रभु आप चाहते हैं कि आपका हम मंदिर हैं, हम आपका घर हैं प्रभु, हमारे अंदर आप वास करते हैं, हमारे अंदर यीशु आप रहते हैं खुदा। इसीलिए प्रभु मैं दुआ करती हूँ कि आज हर एक जन प्रभु अपने मन को शुद्ध करने पाए, हर एक विचार को शुद्ध करने पाए, अपने चाल चलन, अपने करेक्टर को शुद्ध करने पाए पिता। और प्रभु ये आपके पवित्र आत्मा की सहायता और मदद के द्वारा होने पाएगा, आपके जीवित वचन के द्वारा होने पाएगा। जैसे भजनकार दाऊद इस बात को कहते हैं कि हे परमेश्वर मेरे मन की रखवाली कर, मेरे मुंह पर पहरा बिठा। हाँ परमेश्वर प्रभु, यदि इनके मुंह से गलत बातें निकलती हैं तो प्रभु इनके मुंह को आप शुद्ध करें। इनके विचारों में गलत बातें हैं, दूसरों के प्रति कड़वाहट है, जलन है प्रभु, कुड़कुड़ाहट है प्रभु जी, और प्रभु झुंझुलाहट है पिता, ये सारी बातें प्रभु यीशु के नाम से इनके मनों से, इनके विचारों से दूर हो जाए प्रभु। आज इनके विचारों को शुद्ध करें, आज इनके हृदय को शुद्ध करें, आज इनके मन को शुद्ध करें परमेश्वर पिता। प्रभु होने दीजिए प्रभु, यदि आज कोई भी ऐसी बात प्रभु, कोई भी ऐसा चाल चलन, कोई भी ऐसा व्यवहार प्रभु जो प्रभु आपकी दृष्टि में सही नहीं है खुदा, आज हर एक जन अपने आप को जांचने पाए पिता। हर एक जन प्रभु अपने आप को तुझे समर्पित करके ये कहने पाए कि पवित्र आत्मा आप हमें जांचे, हमें बताएं कि हमारे अंदर क्या कमी है, हमारे अंदर क्या वो गलत बातें, हमारे अंदर क्या वो ऐसी बात है प्रभु जो प्रभु तेरे इस मंदिर को प्रभु दूषित और खराब करती है। प्रभु आज हर एक को फिल्टर होने में, हर एक को साफ होने में, हर एक को स्वच्छ करने में आप हम सब की मदद करें पवित्र आत्मा। उन गलत बातों को दूर करने में आप मदद करें। हाँ प्रभु, हम अपने इस मंदिर की सफाई करने पाए पिता, हम अपने हृदयों की सफाई करने पाए, अपने विचारों की सफाई करने पाए पिता। हर एक नकारात्मक विचार, हर प्रकार की नेगेटिव बातें प्रभु जो आपके लोगों को नेगेटिव बना रही है प्रभु यीशु के नाम से प्रभु उन सारी बातों को इनके जीवन से आप दूर करें मेरे खुदावंद। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु हर एक बहू और हर एक सास के मन में प्रभु जो भी एक दूसरे के प्रति वो कड़वाहट पैदा हो रही है कि प्रभु उनके मन में उनके रिश्ते खराब करने की बातें उनके अंदर पैदा हो रही हैं पिता, प्रभु अपने कल्पनाओं में एक दूसरे के प्रति जो ख्याल आ रहे हैं पिता, उसके कारण प्रभु एक दूसरे को देखना पसंद नहीं कर रहे हैं पिता। तो आपसे प्रार्थना है कि वो सारी बातें दूर हो जाए और प्रभु वो एक माँ और बेटी की तरह प्रभु उस रिश्ते को जीने पाए खुदा। प्रभु बच्चों के और माता पिता के बीच के संबंध को प्रभु आप शुद्ध करें मेरे खुदावंद यीशु मसीह, क्योंकि विचारों के द्वारा प्रभु बहुत से रिश्ते दूषित होने पर है पिता। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु जो रिश्ते बिगड़ रहे हैं प्रभु, टूटने की कागार पर प्रभु उन विचारों को पिता आप दूर करें मेरे पिता। आज हर एक जन अपने लिए प्रार्थना कर सके पिता कि उनके मन पर, उनके विचारों पर, उनके जीवन पर, उनके मुंह पर प्रभु, उनके शरीर पर परमेश्वर पिता आप पहरा बिठाएं मेरे खुदा, आप उन्हें साफ करें, आप उन्हें पवित्र करें मेरे खुदावंद। धन्यवाद करते प्रभु, क्योंकि जब हम सत्य को जानते हैं तो सत्य हमें उन सारी बातों से स्वतंत्र करता है। प्रभु तेरे लोगों ने सत्य को जाना है, तुझे जाना है प्रभु। मैं दुआ करती हूँ प्रभु कि आज वो सत्य जानकर प्रभु ये अपने आप को पिता तुझे समर्पित करें कि प्रभु आप हमें साफ करें, प्रभु आप हमारे देश को साफ करें, इनके परिवार में प्रभु, इनके जीवन में, इनके बच्चों की लाइफ में मेरे पिता उन गलत बातों को आप दूर करें, वो एडिक्शन, वो कड़वाहट, वो असफलताएं, वो प्रभु यीशु मसीह रॉन्ग रिलेशनशिप पिता इनके जीवन से दूर होने पाए पिता। Thank you father. आज जितने लोग प्रार्थना कर रहे हैं प्रभु जी पिता अपनी जॉब के लिए प्रभु उन्हें एक अच्छा जॉब दीजिए प्रभु जी, उनके जॉब पर आशीष हो खुदा। और बहुत से लोग प्रभु अपनी जो जॉब कर रहे हैं पिता उसमें प्रभु वो प्रभु सेटिस्फाइड नहीं हो रहे हैं पिता, और बहुत से चिंताएं उनके मन में है पिता कि अब क्या वो उन्हें आगे करना है, कौन सा स्टेप उन्हें अपने जीवन में लेना है। मैं दुआ करती हूँ मार्गदर्शन कीजिए परमेश्वर पिता। प्रार्थना है मेरे खुदावंद, जीवन के बहुत से क्षेत्रों में असफल हो चुके हैं, परंतु पिता मैं जानती हूँ जिसने प्रभु तेरे हाथ को थामा है प्रभु तू उनकी नाव को पार लगाता है प्रभु, तू इन्हें सफलता की ओर लेकर जाए मेरे पिता परमेश्वर। मेरे पिता जिनके बच्चे बिगड़ रहे हैं, गलत संगति में पड़ गए हैं, नशे में, बुरी आदतों में पड़ गए हैं, मैं दुआ करती प्यारे यीशु कि आप उनके जीवन में ऐसा कार्य करें प्रभु कि होने दीजिए प्रभु कि वो बच्चे प्रभु उन गलत बातों से फिर कर प्रभु अपने सही रास्ते पर चले। एक अच्छा नेचर आप उन्हें दे, एक अच्छा करेक्टर आप उन्हें दे प्रभु। जो तेरा करेक्टर है उन बच्चों के अंदर, वो करेक्टर को आपने इंसल्ट किया है पिता, मैं प्रार्थना करती हूँ कि वो करेक्टर को वो समझने पाए मेरे पिता। Thank you father. प्रभु प्रभु हर प्रकार की अनाज्ञाकारिता प्रभु तेरे लोगों के जीवन से चली जाए, हर प्रकार के धोखा देने वाली बातें उनके जीवन से चली जाए, हर प्रकार की परमेश्वर मिसगाइड करने वाली बातें इनके जीवन से चली जाए खुदा। आज हर एक जन प्रभु तुझे अपने जीवन में अलाउ करता है प्रभु कि एक बड़ा चेंज प्रभु उनके जीवन में आपके द्वारा होने पाए, आपके वचन के द्वारा होने पाए पिता। आशा राजा ने किया, उसी प्रकार ये भाई, ये बहन, इनके बच्चे, जितने लोगों ने प्रार्थना सुना है प्रभु वो अपने आप को करेक्ट करने के लिए प्रभु पवित्र आत्मा आपके हाथों में अपने आप को सौंपते हैं। धन्यवाद पिता। ये दिन प्रभु तेरे लोगों के लिए बहुत आशीषों भरा होने पाए पिता, इनके काम सफल होने पाए, इनके आने जाने में तेरी सुरक्षा होने पाए पिता। जिस काम पर ये हाथ लगाए वो काम सफल हो पिता। और होने दीजिए इनके बच्चे जो एग्जाम दे रहे हैं प्रभु, इनके एग्जाम्स अच्छे से होने पाए। जितने लोग कॉम्पिटेटिव एग्जाम देने जा रहे हैं उनकी सहायता करें प्रभु। जो अपने जीवन में कर्जे से और फाइनेंशियल प्रॉब्लम से बहुत ज्यादा परेशान है मेरे खुदा, तो उनकी सहायता करें और मदद करें मेरे पिता। Thank you father. हर एक बात में प्रभु अपने लोगों की अगुवाई करें, उनकी सहायता करें परमेश्वर पिता। मेरे प्रभु होने दीजिए परमेश्वर प्रभु जिनके जमीन के काम रुके हैं प्रभु जी, फाइल प्रोसेस रुकी है परमेश्वर पिता, पेंशन के काम रुके हैं प्रभु, प्रमोशंस के काम रुके हैं पिता, ट्रांसफर के काम रुके हैं खुदा, तो उनके इन कामों को होने में आप मदद करें मेरे खुदा। धन्यवाद करते प्रभु जी। आज बहुत सारे भाई बहन प्रभु जो बहुत ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब है, डिप्रेस है और बहुत ज़्यादा प्रभु जी अपने लाइफ में परमेश्वर निराशा में जी रहे हैं पिता, आज उन निराशाओं से उन्हें बाहर निकालें, उस डिप्रेशन से उन्हें बाहर निकालें, उन्हें समझाएं प्रभु उनके जीवन की महत्व को मेरे खुदावंद यीशु मसीह। धन्यवाद। जितनों ने आज प्रार्थना विनतियां प्रभु Instagram, फेसबुक, टेलीग्राम और यूट्यूब कमेंट्स में भेजा है प्रभु, उन सब की सुधि लेकर उनके जीवन में कार्य करें। मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे पिता, प्रार्थना करती हूँ प्यारे प्रभु यीशु मसीह, विशेष रूप से मेरे खुदावंद होने दीजिए प्रभु। आज जितने लोग बीमार हैं, अस्वस्थ हैं प्रभु मेरे पिता, उनको पिता आपके सम्मुख लेकर आते हैं और उनके लिए वचनों की घोषणा करते प्यारे प्रभु कि निश्चय प्रभु तूने इन भाई बहनों की, इनके बच्चों की, इनके हर एक जन के लिए पिता जिनके लिए प्रार्थना कर रहे हैं, जिनके लिए विनती भेजी गई है, जिनके नाम लेकर ये प्रार्थना कर रहे हैं, जिनके ऊपर इन्होंने हाथों को रखा है, निश्चय परमेश्वर तूने इनके रोगों को सह लिया और इनके दुखों को उठा लिया है। ये वचन पावरफुल है प्रभु, और मैं धन्यवाद देती हूँ इस वचन के लिए कि आज जितनों ने इस वचन पर विश्वास किया और उसे अपने लिए थामा है प्रभु, तूने उनके शरीरों में अपनी चंगाई को दिया। और आज ये भाई ये बहन प्रभु आज से परमेश्वर अलौकिक स्वास्थ्य में जीने पाए। वो कैंसर, वो पैरालाइज, वो ट्यूमर, वो बीपी, वो शुगर, वो अल्सर, वो हर प्रकार की हड्डियों की समस्या, वो दर्द, वो तकलीफ, वो घाव, वो चोटें प्रभु इनके शरीर से प्रभु पूर्ण रीति से नष्ट हो गए हैं पिता। आपने इन्हें चंगा किया प्रभु। छोटे बच्चों को सर्दी, जुकाम, बुखार, वॉमिटिंग, कॉन्स्टिपेशन, हर प्रकार की बीमारी से आपने इन भाई बहनों को, बच्चों को, नौजवानों को, भाई को, बहन को चंगा किया परमेश्वर। Thank you father. जो काफी लंबे समय से बिस्तरों में है पिता यीशु मसीह, धन्यवाद कि अपने बिछौने से उठ खड़े होने पाए पिता। जिनके घुटनों में प्रभु प्रॉब्लम है, घुटनों को आपने चंगा किया प्रभु। जो चल फिर नहीं सकते प्रभु यीशु अपने पैरों पर चलने पाए, देख नहीं सकते वो देखने लगे, सुन नहीं सकते वो सुनने लगे प्रभु। सफेद दाग इनके शरीर से दूर होने पाए, दौरे पड़ने बंद हो जाए यीशु के नाम से। Thank you father, आपने चंगा किया, छुटकारा दिया। धन्यवाद करते प्रभु कि आज हर एक के शरीर को तूने शुद्ध किया, पाक साफ किया प्रभु, उनके शरीरों में प्रभु तूने बल दिया प्रभु और चंगाई दी प्रभु। धन्यवाद करते हैं। आज के दिन में परमेश्वर प्रभु दुर्घटनाओं से, खतरे मुसीबतों से बचाए, हर प्रकार की दुष्ट आत्माएं प्रभु इनके जीवनों को छोड़कर चली जाए पिता। प्यारे प्रभु दुष्ट इन्हें किसी भी प्रकार से हानि न पहुंचाने पाए पिता। हम तेरे लहू में हर एक जन को ढांपते पिता और इस प्रार्थना को पिता तेरे सम्मुख रखते हैं और धन्यवाद देते हैं कि आपने सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया। धन्यवाद के साथ प्रार्थना यीशु के नाम से मांग लेते, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।